Hello friends, welcome back in my channel. आज हम बनाएंगे स्मोकी फ्लेवर baigan ka bharta, एकदम ढाबे स्टाइल बनाएंगे। बैगन को गैस पे बिना भूने बनाएंगे, बहुत जल्दी बनेगा। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आए। आइए शुरू करते हैं ढाबा स्टाइल स्मोकी फ्लेवर baigan ka bharta. इसके लिए मैंने 3 बड़े बैगन लिए हैं। ये वजन में करीब 800 ग्राम बैगन है। इसे मैंने अच्छे से छील के धो लिया है। अब हम इसे 2 सीटी आने तक कुकर में पकाएंगे। कुकर में डालने के बाद हम इसमें डालेंगे 1 गिलास पानी। अब हम इसे उबलने के लिए रख देंगे। इस तरीके से 2 सीटी आने तक पकाएंगे। जब तक हमारे बैगन हो रहे हैं हम भुर्ते की तैयारी करते हैं। मैंने एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में मैंने डाला है 3 टेबलस्पून mustered oil. जी हाँ, baigan ka bharta मस्टर्ड ऑयल में ही सबसे ज़्यादा अच्छा बनता है। आप रिफाइंड या किसी देसी घी में ना बनाएं, सबसे अच्छा फ्लेवर मस्टर्ड ऑयल में आता है। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो heeng, jeera, अब थोड़ा सा अदरक डालेंगे। अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी लहसुन चॉप की हुई। आप चाहें तो उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। इस तरीके से आप baigan ka bharta बनाएंगे, बहुत टेस्टी बनता है, ढाबे से भी अच्छा बनता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 3 Onion chopped की हुई। मैंने बारीक चॉप कर लिया है ओनियन को। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें डालेंगे नमक। प्याज में पहले नमक डालने से प्याज हमारी जल्दी भुन जाती है। देखिए प्याज हमारी भुन चुकी है, बहुत अच्छा कलर आया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 3 बड़े टमाटर। टमाटर को भी मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे green chilli. 5 green chilli डाली है मैंने, आप चाहे कम भी डाल सकते हैं। मैंने ग्रीन चिली को लंबी काट के डाला है, आप चाहे तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे dhaniya powder. जब प्याज टमाटर अच्छे से भुन जाए, जब हमें मसाले डालने हैं। haldi powder, थोड़ी सी lal mirch powder, थोड़ा सा garam masala. इस अच्छे मसाले को हमें अच्छे से भूनना है। अब हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब मसाले ने तेल भी छोड़ दिया है, साइड से तेल छोड़ने लगा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे उबले हुए बैगन। मैंने बैगन को उबाल के छान लिया था, पानी सब निकाल दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे उबले हुए बैगन। देखिए अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, मैश कर करके मिक्स करना है हमें इस तरीके से।
अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक। आप नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। जब मसाला अच्छे से भुन जाए, अब देखिए मसाला इसे नीचे लगने तक हमें भूनना है, जब ये चिपकने शुरू हो जाए। अब देखिए साइड से तेल भी छोड़ना शुरू कर दिया है। Baigan ka bharta हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा amchoor powder. आप इसमें नींबू का जूस भी ऐड कर सकते हैं, इसे स्किप मत कीजिएगा, amchoor powder मस्ट है इसमें। Baigan ka bharta हमारा रेडी है। अब हम हरे धनिए से गार्निश करेंगे। हरे धनिए का फ्लेवर भी इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अब हम इसमें करेंगे एक ट्विस्ट ढाबा स्टाइल फ्लेवर लाने के लिए। देखिए मैंने एक charcol को, एक कोयले के टुकड़े को गैस पे गर्म होने रख दिया है। अब मैंने एक कटोरी इसके अंदर रखी है। इस तरीके से इसमें रख के थोड़ा सा desi ghee डालेंगे। अब जो भी इसका charcol का फ्लेवर होगा वो हमारे बैंगन के भरते में आ जाएगा। 5 से 6 मिनट तक रखने दीजिए। गैस की फ्लेम ऑफ कर दीजिए। अब देखिए सारा फ्लेवर, स्मोकी फ्लेवर इसमें आ चुका है। बहुत ज़्यादा टेस्टी baigan ka bharta बना है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आपको ऐसा लगेगा जैसे आप ढाबे पे खा रहे हैं। आप इसे रोटी, पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अब इसे सर्व करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ मेरे रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. Enjoy baigan ka bharta.